हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का स्टडी 5.6 में। तो आज हम बहुपद के प्रश्नावली 2.2 के सवालों को हल करेंगे। पहला सवाल हमारा है इसमें, निम्नलिखित द्विघात बहुपदों के शून्यक ज्ञात कीजिए तथा शून्यकों और गुणांकों के बीच संबंध की सत्यता की जांच करना है। तो इसके शून्यक ज्ञात करना है। शून्यक का मतलब कि यक्स का वह कौन सा मान है जिसके लिए यह बहुपद शून्य हो जाएगा, तो वही उसका शून्यक कहलाता है। और रही बात गुणांकों और शून्यकों के बीच संबंध की, तो यदि हमारा एक द्विघात बहुपद a x square plus b x plus c, ये कोई हमारा द्विघात बहुपद है पी एक्स बराबर, यदि इसके इसके शून्यक अल्फा और बीटा हैं, यदि अल्फा और बीटा बीटा शून्यक हों शून्यक हों, यदि यह द्विघात बहुपद है तो इसके दो शून्यक होंगे, तो मान लेंगे पहला शून्यक अल्फा है और दूसरा शून्यक बीटा है। तो इसके जो गुणांक बी ए और अचर पद सी है, इसमें क्या संबंध होता है, अल्फा प्लस बीटा माने ये शून्यकों का योग बराबर माइनस बी बटे ए। बी क्या है, एक्स का गुणांक, और ए क्या है, एक्स स्क्वायर का गुणांक, बराबर माइनस एक्स का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो ये संबंध होता है। और शून्यकों का गुणनफल, ये तो शून्यकों का योग है, शून्यकों का योग और शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा ये बराबर होता है सी बटे ए, जहाँ सी इसमें हमारा a x square plus b x plus c, c हमारा अचर पद है, बराबर अचर पद बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो शून्यक और गुणांकों में ये संबंध होता है। आशा करता हूँ कि ये आप लोगों को समझ में आया होगा। तो अल्फा प्लस बीटा बराबर minus b by a, alpha into beta बराबर सी बाई ए, यही संबंध होता है। तो आइए अब हम पहला सवाल हल करते हैं और उसके बाद उसके शून्यकों और गुणांकों के बीच संबंध निकालते हैं। तो ये हमारा पहला सवाल है, यक्स इस पी एक्स, ये बहुपद है, पी एक्स बराबर x square minus two x minus eight. अब इसका हम गुणनखंड करेंगे तो आठ है यहाँ पर, आठ का गुणनखंड दो और चार होगा। अब यहाँ पर माइनस है तो इसके गुणनखंड को इस तरीके से यहाँ पर हम करेंगे कि घटाने पर इसके बराबर आवे। तो यदि हम दो में से चार घटाएंगे तो हमारा माइनस दो आ गया। तो अब इसको हम उसी तरीके से लिखते हैं, बराबर x square plus two x minus four x minus eight. आशा करता हूँ यहाँ तक आप लोगों को समझ में आया होगा। अब यहाँ पर हम x कॉमन ले लेंगे तो x प्लस टू हुआ और माइनस फोर कॉमन लेंगे तो यहाँ x प्लस टू हो गया। अब x प्लस टू दोनों में कॉमन है, x प्लस टू और यहाँ पर हमारा आया x माइनस फोर, तो यही पी एक्स बराबर इतना आ गया। अब यहाँ पर x का वह मान जिसके लिए पी एक्स बराबर जीरो होगा इस बहुपद का शून्यक कहलाएगा। अगर यहाँ पर हम x बराबर माइनस दो रखें तो ये शून्य होगा, शून्य में x माइनस चार से जब गुणा होगा तो ये शून्य हो जाएगा पूरा। तो इसलिए x बराबर माइनस दो पर पी एक्स बराबर जीरो। अब फिर अब इसमें x बराबर अगर हम चार लिखें तो चार में से चार घटेगा ये जीरो हो जाएगा, x plus two into zero बराबर जीरो हो जाएगा। तो x बराबर चार पर, x बराबर चार रखने पर पी एक्स बराबर जीरो हो गया। x बराबर माइनस दो पर पी एक्स बराबर जीरो और x बराबर चार रखने पर पी एक्स बराबर जीरो। तो अतः माइनस दो और चार बहुपद के शून्यक हैं, बहुपद के शून्यक हैं, शून्यक हैं। आशा करता हूं कि ये यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे। तो बहुपद के ये शून्यक हैं। अब हम योगफल निकालेंगे, शून्यकों का योगफल। यहाँ पर योगफल, योगफल बराबर, अब आइए जोड़ते हैं, माइनस दो प्लस फोर बराबर आ गया दो। अब इस दो को हम लिख सकते हैं बराबर माइनस माइनस दो बटे एक। अब यहाँ पर ये ऋण हो गया और माइनस दो क्या है यहाँ पर, ये जो बहुपद दिया गया इसमें x का गुणांक है, माइनस x का गुणांक, बटे, अब एक क्या है, एक यहाँ हमारा यक्स स्क्वायर का गुणांक है, बटे यक्स स्क्वायर का गुणांक। तो शून्यकों का योग बराबर माइनस यक्स का गुणांक बटे यक्स स्क्वायर का गुणांक, और गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल बराबर माइनस दो इंटू फोर, ये बराबर हमारा हो गया माइनस एट। अब इस माइनस एट को हम लिख सकते हैं, ये बराबर minus eight upon one, minus eight upon one को लिखेंगे। अब यहाँ माइनस एट हमारा अचर पद है, तो ये अचर पद, अचर पद बटे एक यक्स स्क्वायर का गुणांक है, यक्स स्क्वायर का गुणांक। तो यही शून्यकों और गुणांकों में संबंध होता है। Second part four P S, ये पी एस बहुपद है, four S square minus four S plus one. अब अगर हम इसका गुणनखंड करें तो ये एक का गुणा चार में करेंगे तो चार आएगा, चार का ऐसा गुणनखंड करें कि जोड़ने पर माइनस चार के बराबर आवे, तो दो दूनी चार होगा। ये एक गुणे चार करते हैं, ये चार आया, चार का गुणनखंड करेंगे दो, दो गुणे दो, तो दो दूनी चार हो गया। अब इसी को minus two S, minus two S लिखेंगे तो अब ये हमारा हो गया four S square minus two S minus two S plus one. अब हमने फोर एस को तोड़ दिया, minus two S minus two S. अब यहाँ पर टू एस कॉमन ले लें तो टू एस माइनस वन आ गया, और माइनस वन कॉमन ले लेंगे तो टू एस माइनस वन आ गया। अब फिर two S minus one common लें तो ये टू एस माइनस वन होगा, ये दोनों मूल इसके बराबर होंगे। तो ये पी एस बराबर हमारा आ गया two S minus one into two S minus one. तो एस बराबर, इसमें अगर हम एस की जगह एक बटे दो लिखें, एक बटे दो, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, तो एक बचेगा, वन माइनस वन जीरो हो गया, तो जीरो में इससे गुणा होगा जीरो हो जाएगा। यस बराबर वन बान टू रखने पर, रखने पर पी एस बराबर जीरो, तो यस बराबर एक बटे दो इसका एक शून्यक होगा। अब इसमें भी हम दूसरे में यस बराबर एक बटे दो रखें तो टू इंटू एक बटे दो, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, वन माइनस वन जीरो हो गया। अब इसमें जीरो से गुणा होगा तो जीरो हो जाएगा, तो दूसरे में भी यस बराबर एक बटे दो रखने पर जीरो हो गया। अतः यस बराबर एक बटे दो और एक बटे दो बहुपद के शून्यक हैं, बहुपद पी एस के शून्यक हैं, बहुपद के शून्यक हैं।
यस का वह मान जिसके लिए पी एस बराबर जीरो उसका शून्यक होगा। अब इसमें हम फिर संबंधों के बारे में तो गुणनफल, पहले योगफल देखेंगे, शून्यकों का योगफल। तो योगफल बराबर एक बटे दो धन एक बटे दो, एक बटे दो में एक बटे दो जब जोड़ेंगे तो ये हमारा हो जाएगा एक। अब इस एक को हम लिख सकते हैं माइनस माइनस फोर बटे फोर। एक को हम लिखेंगे माइनस माइनस फोर बटे फोर, क्योंकि ये माइनस कोष्ठक के बाहर है तो ये चार बटे चार हो जाएगा, चार बटे चार मतलब एक। अब ये माइनस माइनस फोर यहाँ पर यस का गुणांक है, यस का गुणांक यहाँ पर माइनस फोर है, तो इसको लिखेंगे माइनस यस का गुणांक बटे फोर। क्या है, फोर यहाँ यस स्क्वायर का गुणांक है, यस स्क्वायर का गुणांक। तो ये योगफल में ये संबंध है। और फिर शून्यकों के गुणनफल में गुणनफल बराबर एक बटे दो गुणे एक बटे दो बराबर यहाँ आ गया एक। अब इस एक को हम लिख सकते हैं यहाँ पर एक बटे दो गुणे एक बटे दो, ये हमारा एक बटे चार होगा, सॉरी दो में दो से गुणा होगा चार होगा। अब यहाँ पर एक बटे चार, तो एक हमारा अचर पद है, यहाँ ये एक इसमें अचर पद है, तो ये अचर पद अचर पद बटे चार हमारा एस स्क्वायर का गुणांक है, तो इसको लिखेंगे एस स्क्वायर का गुणांक। तो इसके गुणांकों और शून्यकों में ये संबंध है, इसकी सत्यता की जांच हो गई, ये बराबर है। अब हम तीसरा सवाल देखते हैं। हमारा तीसरा सवाल है, थर्ड पार्ट है, फोर एक्स पी एक्स बराबर six x square, six x square minus three minus seven x. अब इसको हम व्यापक बहुपद का जो व्यापक रूप a x square plus b x plus c होता है उसके रूप में अगर लिखेंगे तो ये हमारा हो जाएगा आर पी एक्स बराबर, ये व्यापक रूप इसका लिख लेंगे six x square minus seven x minus three. अब इसका जब हम गुणनखंड करेंगे तो छः त्रिक अठारह, अठारह का ऐसा गुणनखंड करेंगे, यहाँ लिख देते हैं हम समझने के लिए, छः गुणे तीन बराबर अठारह, अठारह का ऐसा गुणनखंड करें कि घटाने पर सात आवे तो दो गुणे नौ होगा, तो दो में से नौ घटाएंगे तो माइनस सात आएगा। तो उसी को हम इस रूप में अब लिखेंगे, ये हमारा हो गया बराबर six x square plus two x minus nine x minus three.
अब इसमें टू एक्स कॉमन ले लें हम, टू एक्स, तो ये हो जाएगा three x plus one, minus three common लेंगे इसमें तो थ्री एक्स प्लस वन हो गया। अब यहाँ पर थ्री एक्स प्लस वन दोनों में कॉमन है, थ्री एक्स प्लस वन, अब यहाँ कॉमन लेंगे तो यहाँ टू एक्स बचेगा, टू एक्स बचेगा, यहाँ माइनस थ्री बचेगा। आशा करता हूँ कि ये आप समझ में आ गया होगा। तो हमारा पी एक्स बराबर ये हो गया इतना। अब यहाँ पर देख रहे हैं यक्स के स्थान पर अगर हम यक्स की जगह माइनस एक बटे तीन रखेंगे, तीन गुणे माइनस एक बटे तीन, तो ये माइनस वन हो जाएगा यहाँ पर, और यहाँ प्लस वन है तो जीरो हो जाएगा। यक्स बराबर माइनस एक बटे तीन रखने पर रखने पर हमारा पी एक्स बराबर जीरो हो गया। और इसमें हम दूसरे वाले में यक्स के स्थान पर हम यक्स बराबर यहाँ पर two upon three upon two रखते हैं, थ्री अपान टू रखेंगे तो दो से दो कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा थ्री, थ्री माइनस थ्री बराबर जीरो। ये जीरो हुआ तो इसमें जीरो से गुणा होगा तो जीरो हो जाएगा। आशा करता हूँ ये समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। फिर से समझ लीजिए, यक्स के स्थान पर हम अगर दो बटे तीन बटे दो रखें, यहाँ तीन बटे दो, दो से दो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बचेगा हमारा थ्री, थ्री माइनस थ्री बराबर जीरो, तो यक्स बराबर minus plus three one two रखने पर रखने पर पी एक्स बराबर जीरो। तो दो मान इसके रखे तो ये जीरो हो गया। तो इसका मतलब क्या है, अतः यक्स बराबर माइनस एक बटे तीन और तीन बटे दो बहुपद six x square minus three minus seven x के शून्यक हैं, बहुपद के बहुपद के शून्यक हैं, शून्यक हैं। आशा करता हूँ कि यहाँ तक समझ गए होंगे आप लोग। अब हम योगफल निकालेंगे। योगफल योगफल बराबर माइनस एक बटे तीन प्लस थ्री अपान टू बराबर, अब यहाँ कर लेते हैं, जगह का अभाव है तो सिक्स एल सी एम हो जाएगा, तो तीन दूनी छः माइनस दो, दो तिहाई छः, ये प्लस नौ हो गया। ये हमारा आ गया, नौ में से दो घटाएंगे सात बटे छः हो गया। अब इस सात को हम लिखेंगे माइनस माइनस सात, माइनस में माइनस गुणा होगा प्लस होगा, सात को हमने लिख दिया इतना बटे छः। अब माइनस, यहाँ पर माइनस सात हमारा यक्स का गुणांक है, तो इसको लिख देंगे माइनस यक्स का गुणांक बटे सिक्स यहाँ हमारा एक्स स्क्वायर का गुणांक है, बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो आशा करता हूँ कि ये समझ में आप लोगों का आ गया होगा। तो शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल बराबर यहाँ पर हमारा पहला शून्यक है माइनस एक बटे तीन और दूसरा शून्यक है तीन बटे दो, तीन बटे दो। अब ये कैंसिल हो जाएगा, ये माइनस वन अपान टू आ गया हमारा शून्यकों का गुणनफल माइनस वन अपान टू आया। अब इसको हम लिख सकते हैं minus three upon six, three upon six. इसको जब सरल करेंगे तो माइनस थ्री अपान सिक्स। अब यहाँ पर हमारा माइनस थ्री जो बहुपद दिया गया है उसमें ये अचर पद है, अचर पद बटे सिक्स हमारा एक्स स्क्वायर का गुणांक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो इस तरीके से ये बहुपद के शून्यक और गुणांकों के बीच हमने संबंध की सत्यता की जांच भी कर ली है जो सही है। तो आशा करता हूँ कि ये सवाल आप लोगों को समझ में आए होंगे। तो आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।